हेलो गाईस मैं निलेश ब्रसाथ आप सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है आज के वीडियो में हम लोग कुछ 12 के बाद क्या कर सकते हैं उसके लिए हम लोग बात करने वाले हैं ठीके जैसे बहुत से मुंबई इन्विस्टी में कौन से जो टॉप 5 कॉलेजेस हैं और यह जो कॉलेजेस हैं यह पालगर्ट डिस्टिक वाले हैं ठीके तो जो पच्चे पालगर्ट डिस्टिक में रहते हैं उन बच्चों के लिए यह बहुत ज्यादा फाइदे मंद है जानकारी और वो के इन्क्वेरी कर सकते हैं उस कॉलेजेस के बारे में और एक्स्ट्रा जान सकते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो हमारा टॉपिक है उसको सुरू करते हैं तो यहाँ पे आफ्टर 12 बारवी के बाद कौन सा कॉलेज अच्छा है इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं और यह बेसिकली जो पालगर डिस्टिक है उसके अंदर की कॉलेजे से ठीक है तो पालगर डिस्टिक हम लोग मुंबई डिविजन के बारे में नहीं बात कर रहे हैं सिर्फ जो पालगर डिस्टिक में जो कॉलेजे से उने के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो स वालगर स्टेशन पर उतरते हो तो वहां से आपको 10 या 15 मिनिट का जो रास्ता है आपको यहां तक जाने के लिए और यहां पर आपको आर्ट्स कॉमर्स सांज यह तीनों चीजों के लिए आपको सिखाया जाता है सात में यह जो कॉलेज है यह डिग्री लेवल तक है यहां पर यहां पर आप मस्तर्स लेवल की यहां पर प्रोवाइड किया जाते हैं और इसका जो फीर स्ट्र है वो भी बहुत कम है क्योंकि यह गौर्मेंट से affiliated है, साथ में ये गौर्मेंट इसको fund provide करता है जिसके कारण यहाँ पे आपको added भी division मिलेंगे और unadded भी division मिलेंगे, यानि अगर आपका merit list में लगता है तो आपको added में पढ़ने मिलेगा, जिसके अंदर जो fees ये वो government colleges के तरह होता है, ठीक है, ये हो गया first college, दूसरे college है, St. John College of Humanetics and the Science, पालघर महराष्टरा तो ये भी जो college है, ये पालघर में ही है, ठीक है, तो ये भी आप college पालघर में, अगर पालघर station पे उतरते हो आप, तो वहां से आप रिक्सा कर गया, आप 5 या 10 मिनट में St. John College आप पहुंच सकते हो, ठीक है, और ये जो St. John College है, इसके बहुत सारे variety है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग ने Humanetics और Science के बारे में बात किया है, लेकिन जो St. John College है, उसका pharmacy का भी एक department है, ठीक है, उसके बाद इसका जो Engineering है, उसका भी एक department है, ठीक है, तो आपको ये सब चीजे पता होनी चाहिए, और इसका जो Fist structure है, ये Private College जैसा ही होता है, लेकिन यहाँ पे आपको जो Study Material है, यहाँ पे जो पढ़ाई का तरीका है, वो बहुत अच्छा है पालगर दिस्टिक में, ठीक है, तो मेरा यही कहना है कि One of the best college है बच्चों के लिए, जो पालगर दिस्टिक में रहते हैं, उनके लिए और यहाँ पे आपको 12th के बाद जो Degree Level के जो Exam होते हैं, जैसे Degree के जो पढ़ाई होती है B.Sc हो गया, फिर B.Com हो गया उसके बाद यहाँ पे आपको Humanetics के बारे में सिखाया जाता है Science के अंदर जो courses उनके बारे में भी यहाँ पे सिखाया जाता है ठीक है, उसके बाद जो 3rd है, Vedanta Institute of Medical Science तो यहाँ पे सभी बच्चों ने Vedanta का नाम तो सुना ही होगा और यह भी जो college है, यह पालगर दिस्टिक में ही आता है लेकिन यह जो college है यह आपको दहानू में है ठीक है, तो आपको क्या है यह दहानू station आप जब उत्रोगे तो वहाँ से आपको लगबग आधा या लगबग 45 या एक घंटे का जो सफर है आपको यहाँ से बाइ रोड और वह भी वेहकल से आपको ट्रेवल करके जाना पड़ेगा और यह जो वैदानता institute of medical science college है, यह highway touch है ठीक है, और यह specially जो बच्चे medical में जाना चाते हैं 12 के बाद, तो उनके लिए अगर neat crack करते हैं वो तो neat crack करके वो वहाँ पर admission ले सकते हैं, और यह जो college है, यह एक private institute है लेकिन इसके अंदर आपको जो private बहुत सारे institute होते हैं और उनका जो fees होता है, वो बहुत जाता होता है, लेकिन as compared to और जो मुंबई में जो private colleges हैं उनके मुकाबले जो यह Vedanta institute है, उसका जो fee structure है, वो बहुत जादा कम है तो इससे यह आपको एक फाइदे मंद है, वहाँ पर आपको hostel की facility मिलेगी, वहीं पर आपको रहना है, पढ़ना है अच्छे अच्छे lab वहाँ पर आपको मिलेंगे क्योंकि मैं यहाँ पर एक बार visit कर चुका हूँ, ठीक है, तो मैं अपने अनुभाव से कहता हूँ कि यह जो Vedanta college है, और इसका जो campus है, वो बहुत बड़ा है, ठीक है तो वहाँ पर आपको हर चीज provide की जाएगी, हर एक चीज आपको उहाँ पर मिलेगी, और यह जो college है दाहनू में, वो अभी नया नया ही बना है, तो आपको उहाँ पर जो facility है, वो बिलकुल fresh मिलेगी, उसके बाद जो fourth है, विद्या वर्धनी वसई रोड दिस्टिक पालगर तो यह college के बारे में भी बहुत से बच्चे जानते होंगे, यह college के बारे में Mumbai division के भी बच्चे जानते होंगे, और जो पालगर division में पालगर district में रहने वाले बच्चे हैं, वो भी जानते होंगे, और यह जो college है, वसई रोड में स्तीथ है, अगर आप वसई रोड जाते हो याने विरायर के एक स्टेशन बाद आपको नाला सोपारा फिर वसई मिलेगा और जो बच्चे अगर मुंबर डिविजन में रहते हैं तो बोरी वली के दो तीन स्टेशन पहले यह आपको दहानू जो वसई रोड है वो आता है ठीक है और यह जो वि फेसिलिटी है वो मिलेगी इसके साथ ही यहाँ पर आपको डिगरी कॉलेज के जो कोर्से से वो प्रोवाइड किये जाते हैं साथ ही जो मास्टर कोर्से से और साथ में जो पी एचिडी के कोर्से से वो भी यहाँ पर मुंबईनु सिटी के तुरू प्रोवाइड किये जाते गश्राइज है वीवा teenager तो यहां के जो पालगर इस्टी के हो या मुंबई डिज्टी मुंबई डिविजन के हो लगभग सभी लोग वीवा-कॉलेच को जानते हैं क्योंकि यह जो कॉलेज है thirty बच्चों के लिए famous है क्योंकि यहां पर जो बच्चों का crowd है वो बाखी colleges से बहुत जादा होता है हमने जितने भी colleges पहले देखे यह 4 colleges हमने discuss किये वहां से लगभग 50% जो जादा crowd है वो आपको वीवा college में देखने को मिलता है क्योंकि एक तो यहां पर इसका जो campus है यहां पर जो building का structure है उसमें बैटने के लिए बच्चों का जो यह बनाया गया है वो बहुत ज़्यादा बच्चों के लिए बनाया गया है, इसके साथ ही यहाँ पर जो admission है, वो बहुत से बच्चों को एक साथ लिया जाता है, तो इस तरह से यहाँ पर आपको विवा college में एक अच्छा अगर कहें तो अच्छा आपको यहाँ पर environment में मिलता है, साथ में यहा प्राइवेट कॉलेजे से उनसे थोड़ा कम आपको देखने को मिलता है, ठीक है, और यहाँ पर आपको अच्छे लैब भी प्रोवाइट किये जाते हैं, experience teacher भी यहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है, और यहाँ पर मैंने यह college में भी विजिट किया है, तो मैं अपने experience के सा में जाना चाहते हैं, तो तीनों field के लिए यह college भी आपको बहुत अच्छा है, ठीक है, तो साथ में यहाँ पर आपको विवा college का pharmacy का भी एक department है, ठीक है, तो जो बच्चे नीट क्रैक करते हैं, या फिर CET देते हैं, और CET क्लियर करते हैं, महरास्टे सेट, तो वो भी पांचो college आपको जो railway division है, मुंबाई का, जो मुंबाई local division है, उसके अंदर गत आता है, यानि आपको station पे उतरके ही ये सब colleges आपको देखने मिल सकते हैं, आपको बहुत जादा अंदर जानी की ज़रत नहीं पड़ेगी, तो इसी के साथ ये video यहीं पे खतम होता है, अगर आपको इसमें कोई doubt होगा या फिर कुछ और पूछना होगा, तो आप हमें comment कर सकते ही, या फिर हमें message कर सकते हैं Instagram पे, और आप सभी का ये video देखने के लिए बहुत बहुत thank you, और मिलते हैं हम लोग एक नए video के साथ.